और बीजेपी इस वक्त एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, चलिए सुनिए क्या कहा जा रहा है।
Taking some steps like the formation of a provisional government. Sheikh Abdullah, who is obviously the most popular person in Kashmir, might be asked to form such a government. देश की अखंडता को ध्यान में नहीं रखा, जो अपनी निजी महत्वाकांक्षा है और जो अपनी मित्रता थी उसको ध्यान में रखा। और ये लोकसभा में जो उनके शब्द हैं वो भी आपके समक्ष रख देता हूं। उन्नीस सौ बावन में जवाहरलाल नेहरू जी कह रहे हैं, I remember it must have been the twenty seventh of October, after practically an all day sitting in the evening, we came to the conclusion that in spite of all the risks and dangers involved, we could not say no to the appeal. Appeal that was made by the then ruler agreeing to sign the instrument of accession which was delayed by Jawaharlal Nehru. और एक ऐतिहासिक भूल जो जवाहरलाल नेहरू ने करी, उस ऐतिहासिक भूल का सुधार, ऐतिहासिक सुधार किसी ने किया तो वो देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने, जब अनुच्छेद 370 को निष्क्रिय किया गया संशोधित करके 5 अगस्त 2019। ये वही लोग हैं जो कहते थे आर्टिकल 370 एक स्पेशल टेम्पररी प्रोविजन है और घिसते घिसते घिस जाएगा, लेकिन सांप्रदायिक राजनीति करनी थी, तुष्टीकरण की राजनीति करनी थी, इसलिए इतनी हिम्मत नहीं जुटा पाए इस अस्थाई प्रोविजन को समाप्त कर सके। और आज सवाल यह पूछा जाना चाहिए, ये जितने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन हुए, ये सारे के सारे शब्दशः एक जैसे थे।
जो कश्मीर में इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन हुआ, ये भी शब्दशः वही था। फिर जब संविधान रचा गया तो जवाहरलाल नेहरू जी अस्थाई शब्द ले आते हैं, स्पेशल प्रोविजन ले आते हैं और, और हमने देखा जो भारत का अभिन्न अंग है वो भारत माता की भूमि पर पाकिस्तान का अनऑथराइज्ड ऑक्यूपेशन है, कब्जा है। तो अगर समय पे ये फैसला जवाहरलाल नेहरू जी ले लेते तो आज जो PoK का मसला है ये मसला नहीं होता। हमने देखा किस तरह से भारत ने संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशंस के सामने अपना पक्ष रखा है, लेकिन यह भी एक बहुत बड़ी भूल थी कि जवाहरलाल नेहरू जी ने जो हमारा अंदरूनी मामला था उसको यूनाइटेड नेशंस में रखा और पाकिस्तान का लोकस।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।